हेलो फ्रेंड्स, आपका अकाउंट्स का पेपर होपफुली अच्छा रहा होगा। जैसा भी रहा है अब हमें उसकी बात नहीं करनी है, अब हमें अपने SFM की तैयारी पे ध्यान देना है। Your most favourite paper and yes most scoring paper. इस पेपर में अगर आपने अच्छा कर लिया तो मैं गारंटी दे सकता हूं कि आपका ग्रुप पूरा क्लियर हो जाएगा और इनफैक्ट सेकंड ग्रुप में भी आपको इसमें मदद मिल जाएगी एग्रीगेट में। तो इस पेपर को हाथ से जाने मत दीजिए। एग्जाम में सारे क्वेश्चंस पढ़ाए हुए आएंगे, सारे कॉन्सेप्ट्स कराए हुए आएंगे, सवाल ही पैदा नहीं होता कि आपसे एक भी क्वेश्चन मिस हो जाए। बस करना क्या है, जो भी आपको क्लासेस में आपको मैंने प्रोवाइड किया है मटेरियल, उसको आपको रिवाइज करना है। सर क्या सारे क्वेश्चंस देखने होंगे? जी हाँ, जो जो क्वेश्चंस आपने मार्क किया है, जो जिस क्वेश्चंस में आपको डिफिकल्टी लग रही थी जब आपने RIVISION किया है, तीसरी चौथी या पांचवी बार अगर आपने RIVISION जब किया था तो आपको जो क्वेश्चंस में डिफिकल्टी फेस हुई थी वो सारे क्वेश्चंस आपको करने हैं। पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल है, सारे क्वेश्चन तो करने नहीं है। अगर मान लीजिए 1000 क्वेश्चन है तो दो सौ, सवा दो सौ क्वेश्चन में आपको दिक्कत आई होगी, तो वो तो आराम से आप देख सकते हैं। सर एक एक क्वेश्चन को हाथ से करके देखने की जरूरत है? बिल्कुल भी नहीं। आप रफ मैनर में एक बार कैलकुलेट करके देख लीजिएगा। हर एक चैप्टर के जो मेन क्वेश्चंस हैं, जैसे पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में आप एक बार स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल के देख लीजिएगा विथ पास्ट डाटा और प्रोबेबिलिटी, आप बीटा निकाल के देख लीजिएगा with past data and probability, coefficient of correlation, coefficient of variation, variance. तो ये सारी चीजें आप portfolio, security, holding period, return, ये सारी चीजें एक बार आप निकाल के देख लीजिएगा तो डेफिनेटली आपको काफी मदद मिलेगी, क्योंकि थोड़ा सा प्रैक्टिस उसमें बच्चे पीछे रह जाते हैं उस पोर्टफोलियो मैनेजमेंट के कुछ क्वेश्चंस के फॉर्मूले में। बाकी आप देख कर भी जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, हाथ से करके रफ में जा सकते हैं। तो सारे क्वेश्चंस आपके कवर हो गए, जो जो आपने इंपॉर्टेंट मार्क किया था और जो इजी था वो तो आपने ऑलरेडी पहले ही कवर कर लिया होगा। कॉन्सेप्ट सर क्या सारे देखने हैं? यस, कॉन्सेप्ट्स आपको सारे देखने हैं, एक भी कॉन्सेप्ट आप छोड़ के मत जाइएगा, सारे कॉन्सेप्ट आपको रीड और रिवाइज करना है। तो ये पहला पार्ट हो गया। जैसे आप आएंगे अपने घर में, थोड़ा सा आप खाना वाना खाइए, थोड़ा रिलैक्स करिए, एक घंटा दो घंटा आप रिलैक्स कर सकते हैं, एंड then लग जाइए पढ़ाई में और अपना पूरा कॉन्सेप्ट आपको रिवाइज करना है। क्वेश्चंस जो आपने मार्क किए थे और जो क्वेश्चंस आपको लगता है बस प्रैक्टिस की जरूरत है वो करना है। तो फर्स्ट स्टेप में आपका ये हो गया। सेकंड स्टेप में, सेकंड स्टेप में आपको Theory जरूर करना है। Theory का बहुत ही पतला बुकलेट मैंने आपको दिया हुआ है, 25 या 30 पेज का बुकलेट है, आराम से उसको पूरा कर लीजिए। सर और भी करना है क्या? आप उतना कर लीजिए, अब नया कुछ भी ट्राई मत कीजिए इस मोमेंट में। Theory अच्छे से कवर कर लीजिए, Theory आपका बहुत अच्छे से आपको मार्क्स सिक्योर करके देगा। अगर आप 100% मार्क्स सिक्योर करना चाहते हैं तो Theory आपको मदद करेगा। Theory बुक I hope आपके पास होगा, अगर नहीं है तो मैं group का लिंक दे दे रहा हूं, उसमें से आप थ्योरी बुक जो 25 पेज की है उसको डाउनलोड कर लीजिएगा और उसको आपको पूरा एकदम कीवर्ड्स के साथ आपको एकदम अच्छे से लर्न करना है थ्योरी, ठीक है, फाइन। तीसरी बात, Formula Book चालीसा जिसे मैं कहता हूं, जिसमें SFM के सारे फॉर्मुलेज एक 10 पेज या 15 पेज की बुकलेट में कवर्ड है, वो आपको देखना है। Formula Book आपको देखना है, ठीक है। तो चार चीजें हो गई, एक कॉन्सेप्ट सारा देखना है जो आपने रजिस्टर में किया है, लिखा है, डेरिवेशन देखने की कोई जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट देखना है। क्वेश्चंस आपको वो देखने हैं जो आपको लगता है कि आपको थोड़ा डिफिकल्ट है, थोड़ा प्रैक्टिस की जरूरत है। क्वेश्चंस आपको देखने हैं जो आपने मार्क किए थे इंपॉर्टेंट, जो इजी है वो इजी है, लेकिन देखने सारे हैं, मतलब कोई भी क्वेश्चन आ सकता है, जो आप नहीं देख रहे हैं वो भी आ सकता है, प्रोवाइडेड वो इजी है इसलिए आप नहीं देख रहे हैं। Third theory and fourth Chalisa formula booklet, ये चार चीजें आपको मस्ट करनी है। जब मैं आपको कहता हूं कि क्वेश्चन सारे करने हैं तो कुछ क्वेश्चंस मैंने ग्रुप में भी अलग से पोस्ट किया था, शायद आपने देख लिया होगा। न्यू क्वेश्चंस जो हैं मॉक टेस्ट पेपर, आरटीपी, एमटीपी वगैरह के, तो सीरीज वन सीरीज टू के वो भी आप ऑलरेडी देख चुके होंगे, या नहीं देखा तो एक बार आप उसको भी रिव्यू दे सकते हैं। तो ये आराम से हो जाएगा। लास्ट मोमेंट में आपको ये करना है। अगर इन बिटवीन आपको कोई भी डाउट आता है, कोई भी आपको प्रॉब्लम आता है, अगर आपको मुझसे बात करनी है तो आप एक नंबर नोट कर लीजिए, आप उसमें कॉल मत कीजिएगा। टेलीग्राम सबके पास है, टेलीग्राम कोशिश करिएगा टेलीग्राम करने का। अगर टेलीग्राम नहीं है तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, लेकिन टेलीग्राम ही कोशिश कीजिएगा। नंबर है eight two eight five zero four two nine two nine. फिर से रिपीट कर रहा हूं, eight two eight five zero four two nine two nine. जी हाँ, मैं कोशिश करूंगा होल नाइट में अवेलेबल रहने की कोशिश करूंगा, या मैं कोशिश करूंगा आपके एग्जाम तक मैं आपको इसमें सपोर्ट दे सकूं। कॉल मत कीजिएगा, मैसेज के थ्रू बात कीजिएगा। अगर मुझे लगे तो मैं खुद आपको कॉल कर लूंगा, आपको प्लीज कॉल नहीं करना है। अपना नाम लिखिएगा और अपना क्वेरी पूछिएगा और डेफिनेटली मैं उसको आपको अटेंड करूंगा। सर कुछ बातें जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, डेसिमल पॉइंट्स की चिंता बिल्कुल मत कीजिएगा। मैं तो कह रहा हूं एक क्वेश्चन दो क्वेश्चंस होते हैं, आप जितना अगर क्वेश्चन में नहीं बोलता है कि भाई तीन डेसिमल पॉइंट यूज करना है या चार डेसिमल पॉइंट यूज करना है, तो आप सारे डेसिमल पॉइंट जितने आ रहे हैं उतने ले लीजिए, हंड्रेड परसेंट आपका आंसर बिल्कुल सही होगा, कोई दिक्कत नहीं है। प्रोवाइडेड क्वेश्चन में नहीं बोला हुआ है कि इतने पॉइंट्स लेने हैं, अगर क्वेश्चन में बोला है इतने पॉइंट्स लेने हैं तो फिर उतने पॉइंट्स ही लेने होंगे। डेसिमल की चिंता मत कीजिएगा, जितना भी कैलकुलेटर में आपका डिजिट आ रहा है आप सारा ही ले लीजिएगा, चक्कर ही खत्म हो गया। हर क्वेश्चन को, हर क्वेश्चन को एक फ्रेश पेज से शुरू करना है, हर क्वेश्चन को, और क्वेश्चन नंबर एकदम मिडिल में लिखना है, बड़ा लिखना है और एकदम क्लियरली लिखना है क्वेश्चन नंबर, और वहां से आपको हर एक क्वेश्चन को नए पेज से शुरू करना है। अगर एक क्वेश्चन के तीन पार्ट्स हैं, तीनों अलग अलग हैं, एक पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का, एक आपका म्यूचुअल फंड का, तीनों अलग अलग क्वेश्चन है, तीन पार्ट्स है, तो तीनों को अलग अलग फ्रेश पेज में ही करना है। अगर आपको लगता है कि सर मेरा भी क्वेश्चन इनकम्प्लीट है और मेरे को जगह छोड़ना है, आप, आपको लगता है एक पेज छोड़ना है तो आप दो पेज छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर आपको लगता है यहाँ पे मेरे दो पेज लगेंगे तो आप तीन पेज छोड़ दीजिए।
एक थोड़ा सा मार्जिन ऑफ एरर रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं रहेगी, ठीक है। आप चार पेज छोड़ दीजिए, ठीक है, लेकिन हर क्वेश्चन को एक नए पेज से शुरू करना है। ये बात आपको समझ में आ गई। मार्जिन के ना साइड में लिखना है, मार्जिन के जन बॉटम में नहीं लिखना है, हेडर में नहीं लिखना है, हेडर के ऊपर नहीं लिखना है, फुटर के नीचे नहीं लिखना है और मार्जिन में नहीं लिखना है। मार्जिन में सिर्फ आपको क्वेश्चन नंबर लिखना है। अगर आप क्वेश्चन नंबर लिख रहे हैं मार्जिन के अंदर तो, या मिडिल में भी आप क्वेश्चन नंबर लिख सकते हैं, ठीक है, फाइन। कटिंग ज्यादा नहीं करनी है, कोशिश करिएगा कटिंग ज्यादा नहीं हो। थ्योरी में आपको कीवर्ड्स लिखकर अंडरलाइन कर कर लिखना है, कोशिश करिएगा पॉइंट वाइज आप लिखें और अंडरलाइन करके प्रॉपर हाईलाइट करें चीजों को, और हर दो पॉइंट्स में आप एक लाइन छोड़िएगा, बहुत कंजेस्टेड मत लिखिएगा, ठीक है, फाइन। तो ये छोटी छोटी बातें जिसको आपको ध्यान रखना है। कोई सिंबल, कोई रिलीजियस सिंबल यूज नहीं करना है। आपके भगवान, आपके जो आदर्श हैं जिनको आप मानते हो वो आपके साथ हैं, बताने की किसी को जरूरत नहीं है। लास्ट मोमेंट में आपके गॉड, आपके पेरेंट्स और आपके टीचर की ब्लेसिंग्स आपके साथ है, आपका अच्छा होने वाला है, एग्जाम आपका बहुत अच्छा जाने वाला है। एग्जाम अच्छा होने के बाद आप मुझे मैसेज कीजिएगा और अपने फीडबैक, अपने एक्सपीरियंसेस शेयर कीजिएगा, ठीक है। हड़बड़ी नहीं करनी है। अगर मान लीजिए कोई क्वेश्चन आपको पूरा पूरा आता है तो पहला उसी से ट्राई कीजिए, जरूरी नहीं कि आपको क्वेश्चन नंबर वन से ही शुरू करना है। अगर आपको एक क्वेश्चन के सारे पार्ट्स आते हैं तो वहीं से शुरू कीजिए। सर अगर मुझे सारे क्वेश्चन के एक एक पार्ट्स नहीं आते हैं तो जहां पर आप ज्यादा श्योर हो वो करिए, जो पार्ट्स आपको नहीं आता है उसके लिए आप जगह छोड़ दीजिए या फिर उस क्वेश्चन को आप फ्रेश पेज में कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आपको मान लीजिए क्वेश्चन नंबर वन का दो पार्ट्स आता है, तीसरा पार्ट आपको नहीं आता है, तो तीसरे पार्ट के लिए या तो क्वेश्चन नंबर वन के बाद जगह छोड़ सकते हैं या तो तीसरा पार्ट आप बाद में कर सकते हैं जब आपके सारे क्वेश्चंस हो जाएं तो, ठीक है, ये एक्सेप्टेबल है। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक ही क्वेश्चन का आधा यहां किया और आधा लास्ट पेज में किया, वो नहीं होना चाहिए, that is not acceptable, ठीक है। स्टार्टिंग में आपको ये भी बताना पड़ता है कि कौन कौन से क्वेश्चन आपने किए, तो प्लीज वो फर्स्ट शीट नॉर्मली बच्चे नहीं फिल करते हैं, उसको भी आप प्लीज फिल करिएगा, कोशिश करिएगा, उसमें ज्यादा टाइम नहीं लगता, मुश्किल से दो से तीन सेकंड लगता है। कैलकुलेटर आपको यूज करना है, स्पेयर कैलकुलेटर भी आप लेके जा सकते हैं, ऐसा ना हो कि आपका कैलकुलेटर ही लास्ट मोमेंट में काम ना करे, ठीक है। पेन भी अपने पास रखिएगा ताकि ऐसा ना हो कि आपकी पेन की रिफिल खत्म हो जाए। छोटी छोटी बातें, मुझे पता है आपको ये सब बातें पता है, लेकिन मैं एटलीस्ट अपने एज अ टीचर मैं आपको थोड़ा समझा दूं तो मेरे को भी एक बार सेटिस्फैक्शन मिल जाएगी, ठीक है। तो I hope point is very much clear. कोई भी डाउट हो आप मुझे टेलीग्राम करिए और मैं कोशिश करूंगा आपको इमीडिएट या तो कॉल करके या तो मैं मैसेज के थ्रू आपको ये अपने डाउट सॉल्व करवा दूंगा, कोई दिक्कत यहां पर नहीं आएगी, ठीक है। पूरा टाइम यूटिलाइज कीजिएगा, आगे का जो समय मिलता है उसमें आइडेंटिफाई कीजिएगा कौन सा क्वेश्चन करना है कौन सा नहीं करना है।
और लास्ट मोमेंट तक आपको टाइम यूटिलाइज करना है। ये नहीं कि आप पहले ही छोड़ के आ जाएं पेपर। दो कारणों से आ सकते हैं, या तो आपको सारा कुछ आता है तो आपका जल्दी पेपर खत्म हो गया, तब भी आपको जल्दी नहीं उठना है। आपको हो सकता है कुछ क्वेश्चंस नहीं आए तब भी आपको ट्राई करना है। आपको कुछ ना कुछ पूरा क्वेश्चन में ऐसा नहीं कि पूरा क्वेश्चन ही नहीं आएगा, कुछ तो कुछ आएगा, सीएपीएम इक्वेशन ही लग जाएगा, ग्रोथ मॉडल लग जाएगा, कुछ ना कुछ आप डेफिनेटली उसमें आप सोचेंगे कि हाँ मेरा इतना तो हो ही जा रहा है, तो उतना आप हाफ पार्ट भी कंप्लीट कर सकते हैं। स्टेप मार्किंग भी मिलता है। सर फॉर्मूला लिखने की जरूरत है कि फॉर्मूला को लिखकर फिर हम उसको डाटा पुट करें? फॉर्मूला लिखने का कोई रिक्वायरमेंट नहीं होता, लेकिन आप लिख देंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। सर टेबल क्या एग्जाम में दिया रहेगा? यस, टेबल वैल्यू सारे एग्जाम्स में दिए होंगे। नेचुरल लॉग ई की table, D one D two D D की table, N D one N D two की टेबल, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व की टेबल, सारे टेबल सारे टेबल्स एग्जाम में दिए होंगे। आपको कोई टेबल बुक लेकर नहीं जाना है और ना टेबल आपको याद करना है या आपको टेंशन में रहना है कि टेबल नहीं दिया होगा तो क्या करेंगे। Fine sir, present value factor और एन्युटी फैक्टर का तो आप कैलकुलेटर से ही कैलकुलेट करना जानते हैं, लेकिन फिर भी अगर क्वेश्चन के साथ अगर टेबल दिया हुआ है प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर या एन्युटी फैक्टर का तो आप वो यूज करेंगे, फिर आप कैलकुलेटर यूज नहीं करेंगे। ई की वैल्यू क्वेश्चन में दी होगी तभी करेंगे, नहीं तो उस क्वेश्चन को नॉर्मल कंपाउंडिंग से सॉल्व कर देंगे, एक्सपोनेंशियल सॉल्व नहीं करना अगर टेबल नहीं दी होगी तो। ठीक है, मेरे ख्याल से बहुत सारी बातें मैंने यहाँ पे डिस्कस कर दी इन the short manner, because मुझे पता आपका समय बहुत महत्वपूर्ण है, आप बहुत अच्छा एग्जाम देने वाले हैं, आपका बहुत एग्जाम पेपर बहुत अच्छा जाने वाला है। तो फ्रेंड्स इंतजार रहेगा आपके मैसेजेस का। फिर भी मैं एक बार कनेक्ट, एक बार हो सकता है रात को मैं एक बार लाइव हो जाऊंगा या कल एक बार लाइव हो जाऊंगा एक बार और आपसे अप टू डेट लेने के लिए। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। रिविजनरी क्लासेस मैंने सारा अपलोड किया हुआ है, ग्रुप का लिंक मैं दे दूंगा, तो अलग से रिविजनरी क्लासेस आपको देने की कोई जरूरत नहीं है। लास्ट मोमेंट में आपका जो मटेरियल है वही आपका साथी है, वही आपको आगे अच्छा मार्क्स सिक्योर करवाएगा। ठीक है, तो मैं ग्रुप का लिंक दे देता हूं, उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा, उसमें सब कुछ मिल जाएगा। रिविजनरी क्लासेस आपको मिल जाएगा, आपको Formula Book मिल जाएगा, Theory बुक मिल जाएगा, और ऑलरेडी है तो कोई दिक्कत नहीं है। प्लस आपको नंबर दिया जाएगा जिसमें आप एनी टाइम डाउट पूछ सकते हैं, एग्जाम तक का वो नंबर रहेगा, आप एनी टाइम डाउट पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि कोई इतने हजारों स्टूडेंट्स हैं तो हो सकता है शायद कोई डाउट मिस हो जाए, बट मैं पूरी कोशिश करूंगा हंड्रेड परसेंट आपके डाउट्स को हैंडल करूं, ताकि ये पेपर याद रखिएगा आपका नहीं है, पेपर मेरा है, आपकी सफलता ही मेरी सफलता है। आप अच्छा मार्क्स लेकर आएंगे तो मैं मानूंगा कि मैंने अच्छा मार्क्स सिक्योर किया है। आपकी उन्नति में ही मेरी उन्नति है। इसी उम्मीद के साथ कि आपका बहुत अच्छा पेपर जाने वाला है। ऑल the best, हिम्मत मत हारिएगा, आगे बढ़िए, स्ट्रेस मत लीजिए, नर्वस मत होइए। कोई सर एक क्वेश्चन और आता है कि सर ये चैप्टर में छोड़ के जा सकता हूँ, वो चैप्टर में छोड़ के जा सकता हूँ। देखिए ये सवाल बिल्कुल भी व्यर्थ है, ये सवाल का आंसर कुछ नहीं हो सकता। जो टाइम है उसको यूटिलाइज कीजिए। अब जो किया है वही आप करोगे, अचानक से कुछ नया तो कर नहीं सकते हो। अगर पहले ही आपने रिवाइज नहीं किया हो तो आज क्या कर लोगे, और अगर पहले रिवाइज किया तो आज क्यों नहीं रिवाइज कर रहे हो। तो ये सारे सवाल नहीं आने चाहिए। लास्ट मोमेंट में दो दिन बाद, बाद पेपर है, अब जो आपने पढ़ा है उसको आपको रिवाइज करना है।
ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। सर कौन से चैप्टर इंपॉर्टेंट होंगे, ये भी सवाल मुझे सही नहीं लगता। सारे चैप्टर इंपॉर्टेंट है, सब कुछ करके जाइए, इतना टाइम है, क्यों नहीं आप करके जा सकते। हमारे टाइम पे जब हम एग्जाम देते थे तो हमारे टाइम पे एक दिन भी गैप नहीं होता था। आज आपके पास एक दिन का गैप होने के बावजूद भी, 10 मिनट एग्जाम से पहले मिलने के बावजूद भी, सारी फैसिलिटीज मिलने के बावजूद भी अब आपको समय कम लग रहा है, तो इसका ही क्या ही कहें। तो सारा कुछ करके जाना है, कोई ऐसा नहीं कि ये इंपॉर्टेंट चैप्टर इसको ज्यादा देखना है कम देखना, सबको बराबर देखना है, सब कुछ करके जाना है। ठीक है, फाइन। चलिए, तो आपके मैसेजेस, आपके क्वेरीज का इंतजार करूंगा। तब तक के लिए गुड बाय। अच्छे से पढ़ाई कीजिए, समय वेस्ट मत कीजिए, सोने और उठने का समय निर्धारित करिए। ऐसा नहीं कि ज्यादा सो लिए और ऐसा नहीं कि कम सो लिए। आराम से आप लेट नाइट स्टडी करते हो तो लेट नाइट स्टडी कीजिए। अब अचानक से रूटीन आपका चेंज नहीं हो जाएगा, over the period of time he change होता है। बट अब ऐसा कुछ नया एक्सपेरिमेंट मत कीजिए अपने साथ, जो करते आ रहे हैं वही कीजिए, अच्छा होगा। ज्यादा मत सोइए ना कम सोइए, एक एवरेज स्लीपिंग स्लीप आपको लेना है, जो कि सब लेते हैं और आपको भी लेना है। ज्यादा स्ट्रेस मत लीजिए कि मेरे मैं सब भूल रहा हूं, मेरा कुछ हो नहीं रहा है, क्योंकि सबके साथ ऐसा होता है। अगर ऐसा हो रहा है तो आप नॉर्मल है, आप एबनॉर्मल नहीं है। ठीक है, तो सब कुछ अच्छा होने वाला है, हिम्मत रखिए, ऑल द बेस्ट. इंतजार करूंगा आपके मैसेजेस का। एग्जाम में चक दीजिए, चक दो, चक दो और चक दो। दिखा दीजिए इंडिया को कि आप फाइनेंस में नंबर वन हैं और 100% मार्क्स लाने के लिए आप तैयार हैं। Thank you so much.